Hey guys, welcome back to Poonam Chaubey blog. I hope आप सब अच्छे होंगे। हैप्पी शिवरात्रि, आप सबको शिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो आज मेरा फास्ट है और मैं शाम के भोग के लिए साबूदाना की खिचड़ी और सिंघाड़े का हलवा बना रही थी। तो मैं पहले साबूदाने की खिचड़ी की आपको रेसिपी बताती हूँ। तो ये हमारे साबूदाना है, एक कप साबूदाना ले लिया हमने। मीडियम वाला साबूदाना है, छोटे वाले मत लीजिएगा, छोटे वाले का नहीं, मीडियम जो बनता है, होता है छोटे छोटे दाने, उसका बनता है अच्छा। तो हमने इसको अच्छी तरह से धुल लिया है। आप साफ़ पानी से धुल के इसका, इसमें साफ़ पानी डाल देना और थोड़ा ही पानी डालना जितना वो एब्जॉर्ब कर ले अपने अंदर, अच्छी तरह से सूख जाए और आधे घंटे के लिए रख देना। आधे घंटे के बाद ये देखिए बिल्कुल सूख गया है, पानी बिल्कुल नहीं है उसमें, बिल्कुल मॉइस्चर नहीं है और बिल्कुल अच्छी तरह से फूल गया है। आधे घंटे बस रखना है, ज़्यादा देर नहीं रखना है। तो हमने ये ले लिया है अच्छी तरह से, हमारा साबूदाना अच्छी तरह से फूल गया है फ्रेंड। और बहुत ही अच्छा, बहुत टेस्टी बन के रेडी होता है। एक बार आप इस रेसिपी से बनाना ज़रूर और कमेंट में मुझे बताना कि आपने कैसे बनाया। किसी भी किसी भी व्रत में आप नवरात्रि वगैरह भी तो आ रहे हैं, उसमें भी आप यूज कर सकते हैं। तो हमने एक बड़े चम्मच देसी घी ले लिया है, रिफाइंड ऑयल मैं बिल्कुल यूज़ नहीं करती। और मूंगफली जो है हम उसको अच्छी तरह से मूंगफली भून के पहले इसको अच्छी तरह से जब फ्राई हो जाएगा तो इसको हम निकाल लेंगे बाहर। ये हमारा अच्छी तरह से हो गया है, इसको मैं बाहर निकाल लूँगी। घी से बाहर निकाल लिया है हमने मूंगफली को अपने। उसके बाद हमने थोड़ी सी जीरा और हरी मिर्ची डालना है। हरी मिर्ची, दो हरी मिर्ची लिया हमने और थोड़ा सा आधी चम्मच जीरा। और उसके बाद हमने आलू के छोटे छोटे टुकड़े कर रखे थे, बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस हैं। आप बारीक बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस करना और इसको इतने अच्छे से लाल बिल्कुल फ्राई करना और खोल के ही इसको ढकना नहीं है, बिल्कुल ढकेंगे तो बिल्कुल अच्छे से रोस्ट नहीं हो, बिल्कुल नहीं होगा, लाल नहीं होगा। तो ये देखिए बिल्कुल लाल हो गया है, बिल्कुल फ्राई हो गया है बिल्कुल अच्छी तरह से। और उसके बाद जो है हम साबूदाना उसमें अच्छी तरह से डाल देंगे, डाल के अच्छी तरह से उसको मिला लेंगे फ्रेंड्स। और आप भी कमेंट में बताना कि आप कैसे बनाते हो, बहुत ही टेस्टी बनता है, मुझे तो बहुत ही पसंद आता है। उसके बाद हम इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे फ्रेंड्स। सबसे पहला काम, मैं नमक यूज़ नहीं करती, कोई भी नमक यूज़ नहीं करती, तो प्लीज़ अगर आप नमक यूज़ करते हो तो आप इसमें सेंधा नमक ज़रूर डाल देना। बट मैं कोई भी नमक, बिना नमक के ही मैं बनाती हूँ। इसमें नींबू नींबू का सबसे बड़ा किरदार है, नींबू ज़रूर डालना। नींबू डालने से इसके दाने दाने बिल्कुल अलग हो जाते हैं, एक दूसरे में बिल्कुल नहीं चिपकते हैं। तो नींबू आप ज़रूर डाल देना। नींबू डालने के बाद अच्छी तरह से उसको मिक्स करना। मिक्स करने के बाद तीन मिनट तक इसको, फ्रेंड्स टाइम देख के बता रहे, तीन मिनट तक इसको अच्छी तरह से ढक देना। अब जो फ्लेम है बिल्कुल लो कर देना, लो फ्लेम करके तीन मिनट के लिए इसको हमने ढक दिया है। तीन मिनट के बाद हम जाके देखते हैं, ये देखिए हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से हो गया है। हम अच्छी तरह से उसको मिक्स करेंगे पहले, बहुत ही अच्छी तरह से उसको दो तीन मिनट तक अच्छे से चलाते रहिए और मिक्स करिए फ्रेंड्स। ये है हमारी काली मिर्च पाउडर, घर का कुटी हुई काली मिर्च है, इसको ज़रूर डाल देना। काली मिर्च और नींबू, ये दो चीज़ तो बहुत ही बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। अगर नमक आप नहीं भी यूज करेंगे तब भी इससे बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा। और ये हमने मूंगफली डाल दी। अब मूंगफली डालने के बाद हमने अच्छी तरह से उसको मिक्स किया।
मिक्स कर लिया है। उसके बाद इसको हम नीचे गैस के नीचे उतार के और पाँच मिनट के लिए इसको हम ढक देंगे। पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसी तरह आप ढक्कन लगा के ढक दीजिएगा और इसी तरह से आप छोड़ देना, बिल्कुल छूना भी नहीं फ्रेंड्स। और देखना उसके बाद कितने दाने दाने अलग होते हैं और कितना अच्छा लगता है। तो मैं पाँच मिनट के बाद आपसे मिलती हूँ। हमने इसको ढक दिया है, पाँच मिनट के बाद देखते हैं। ये देखिए हमारे पाँच मिनट के बाद बिल्कुल दाने दाने अलग हो गए हैं फ्रेंड्स। और मैं इसमें धनिया के पत्ते मुझे बहुत ही पसंद है, अगर आपको पसंद है तो आप और भी डाल दीजिएगा। तो मैंने इसे धनिया पत्ती इसी तरह से डाल दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना फ्रेंड्स। और कमेंट में मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी और आप बताना कि आप साबूदाने की खिचड़ी कैसे बनाती हैं। और अगर इस तरह बनाएंगे जिसको नहीं भी पसंद आएगा, नहीं भी खाता होगा साबूदाना, तो अगर इस रेसिपी से बनाएंगे तो उनको ज़रूर ही पसंद आएगा। आई होप आपको भी पसंद आया होगा फ्रेंड्स। और मुझे कमेंट में तो ज़रूर बता देना कि आपको कैसा लगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना friends. Thank you guys, happy Shivratri, thanks for watching guys, bye bye.